अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में ब्यूटीफुल दामन की डिज़ाइन आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। और मुझे आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दिया करें और मेरे चैनल पे जो पहली बार आए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब यहाँ पे मैंने पेपर का एक पीस लिया है और इसकी चौड़ाई मैंने 4.5 इंचज़ ली है। ये पैटर्न मैंने काट के रखे हैं, इसे पेपर के ऊपर ड्रॉ कर लेंगे। अगर आप भी पहले इस तरह से पैटर्न काटने के बाद इसे ड्रॉ करेंगी पेपर के ऊपर तो आपकी भी डिज़ाइन बिल्कुल एक जैसी बनेगी। ये हमारी दामन की डिज़ाइन है, हम सिर्फ आपको दिखाने के लिए स्लीव के ऊपर इसे बना रहे हैं, क्योंकि इतनी चौड़ी डिज़ाइन स्लीव के ऊपर बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। और इसके बीच में करीब पौना इंच का गैप छोड़ देंगे हम। और बीच में जो मैंने गैप छोड़ा है इसमें भी एक पत्ती बना लेंगे इस तरह आपस में मिलाते हुए। अब दोनों के सेंटर में हाफ इंच का गैप छोड़ते हुए इसी तरह से हम ड्रॉ कर लेंगे। आप चाहें तो इसकी एक पत्ती काट कर इसके सेंटर में इस तरह से आप ड्रॉ कर सकती हैं। थोड़ा से हम छोटा कर लेंगे ताकि सारी पत्ती हमारी एक जैसी बने। ये देखें हमारी पैटर्न रेडी हो गई है। और ये मैंने ऑर्गेन्जा फैब्रिक लिया है, आप चाहे तो नेट के ऊपर भी बना सकती हैं। और मैंने ऑर्गेन्जा की लंबाई 10 इंच ली है, क्योंकि नीचे हमें मिरर लगानी है तो हमें एक इंच का फैब्रिक छोड़ देंगे, या फिर आप उतना फैब्रिक छोड़ें जितनी आपकी मिरर की साइज़ है। हम अपने मिरर के हिसाब से फैब्रिक मैंने छोड़ा है। अब जिस तरह से मैंने डिज़ाइन बनाई है सेम उसी डिज़ाइन को हम फॉलो करते हुए डोरी को गुजारेंगे।
ये देखिए सारी सिलाइयाँ हमारी लग चुकी हैं, हम पेपर को निकाल लेंगे। ये हमारे पास कुछ इस तरह की लेस है, हमें जितनी पीस चाहिए हम उतना निकाल लेंगे। और हम मिरर को इसी में चिपकाएँगे। अगर आपके पास इस तरह की लेस नहीं है तो आप डायरेक्ट फैब्रिक के ऊपर भी आप इसे चिपका सकती हैं। ग्लू गन से ये बहुत ही अच्छे से चिपक जाती है। और ये देखें साइड में इस तरह से डोरी लगाने से बिल्कुल बाज़ार जैसी मिरर तैयार हुई है। अब इसे हम फैब्रिक ग्लू की मदद से हम फैब्रिक के ऊपर चिपका लेंगे। और इसे पक्का करने के लिए हम इसके किनारे को स्टिच कर लेंगे। जिस तरह से हम इसके ऊपर हेमिंग करते हैं, इसी तरह से हम करेंगे।
और इसी तरह से हम सभी के ऊपर स्टिच कर लेंगे। ये देखें, हमारी नीचे की डिज़ाइन तो कंप्लीट हो गई है, हम ऊपर की डिज़ाइन भी बना लेंगे। हम इस तरह से पहले इसके ऊपर तीन पिंटक्स डालेंगे। और ये मैंने टू बाई टू इंचेस की स्क्वायर पीस ली है। और इसे इस तरह से फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर प्रेस भी कर लिया है। और साथ में मैंने ये डोरी भी बनाई है, हम इसे तीन इंच का काट लेंगे। और पिंटक्स डालने के बाद करीब हाफ़ इंच का गैप छोड़ेंगे बीच में और उसके बाद हम इसके ऊपर सिलाइयाँ लगा लेंगे। पहले हम इस तरह से एक पीस हम इसके ऊपर ट्रायंगल रखेंगे और फिर इसके बाद एक डोरी रखेंगे। इस तरह से हम सारे बना लेंगे। हमारा थोड़ा एक्स्ट्रा ऑर्गेन्जा फैब्रिक था तो मैंने इसे ऊपर से थोड़ा कट कर लिया है। हमारी डिज़ाइन तो बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। हम इसके ऊपर मेन फैब्रिक अटैच कर लेंगे। हम इसके ऊपर इस तरह से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। अब ये देखें हमारी दामन की डिज़ाइन बिल्कुल रेडी हो गई है और ये कितनी डिज़ाइनर लग रही है। और नीचे की साइड पे भी जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसे भी मैंने कट कर लिया है। और इस तरह से आप अपने जंपर के दामन को डिज़ाइन कर सकती हैं। तो मुझे उम्मीद है हमारी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।